आज एक डेवलपमेंट हुआ है कि जो RPN Singh हैं, RPN Singh कांग्रेस वाले, पूर्व कांग्रेस वाले, वो आ गए बीजेपी में।
जी। जी जी जी।
तो जो आपके यहां आए थे स्वामी प्रसाद मौर्य जी पडरौना वाले, कौन?
कौन है ये? कौन है ये?
Anurag जी अब मजाक भी एक स्तर तक होता है, कौन है ये तो मत बोलिए ना, ऐसा मत करिए।
मैं सीरियसली मैं नहीं जानता हूं, वही तो मैं पूछ रहा हूं, सीरियसली मैं नहीं जानता हूं।
आपके मुझे बताया जा रहा है बहुत करीबी मित्र रहे हैं, ऐसा मत करिए Anurag bhadauria जी।
समाज के व्यक्ति को अपमानित करना, पिछड़ी समाज के व्यक्ति को ऐसे अपमानित
अरे भाई मैं सीरियसली नहीं जानता हूं कौन है, आप बताइए।
शहजाद, शहजाद कुछ बोल रहे
मैं तो पहली
करना, यह समाजवादी
हैं, शहजाद कुछ बोल रहे हैं,
बार सुना यूपी में नाम।
पार्टी का चरित्र है। नहीं, ये पिछड़ी समाज के हमारे, हमारे RPN Singh ji को जो अपमानित करने का पाप कर रहे हैं ये Anurag bhadauria, ये इनकी सामंती मानसिकता को दर्शाता है।
मैं तो यूपी
ये इनकी सामंती मानसिकता
कर लो फिर।
अच्छा, समाज भी आ गया।
है जिसकी वजह से इन्होंने हमेशा जो ओबीसी समाज के लोग हैं उनको दबाया है और आज फिर से एक बार जिस प्रकार से अपमानित करने का काम किया है, मैं इसका खंडन करता हूं।
कौन से समाज के हैं? कौन से समाज के? अब समाज भी उसमें जोड़ दिया गया। कमाल है भाई। मैं तो <laughs>
Anurag जी इलेक्शन का मौसम है, कुछ बोलिएगा कहां जाएगा, कुछ भी मुंह से निकलेगा कहां तक जाएगा अभी मालूम नहीं है, ये सब चल रहा है खेल तमाशा देख के बोले।
हो गया, हो गया, जनता जानती है सब, जनता सब जानती है जातिवादी के लिए।
लेकिन एक बात बताइए, स्वामी प्रसाद मौर्य जो आपकी पार्टी में आए थे बहुत परेशान हो रहे हैं, मैंने सुना है आजकल।
नहीं नहीं, वो जाने दीजिए। भारतीय जनता पार्टी को जनता के अलावा, जनता के अलावा सब कुछ दिखाई देता है।
नहीं नहीं, लेकिन Anurag जी सीरियसली ये जो नंबर्स चल रहे हैं ये तो बगल में है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये जो RPN Singh, जरा RPN Singh की विजुअल जरा चला दीजिए, Anurag bhadauria जी की मेमोरी जरा फ्रेश हो जाएगी, Anurag जी की फ्रेश हो जाएगी मेमोरी, याद आएगा इनके साथ डिनर विनर लंच वंच किया होगा Anurag जी ने, याद आ जाएगा।
कौन? हाँ
मैं ये कह रहा हूं Anurag जी कि आरपीएन बाबू अब बीजेपी में आ गए हैं, स्वामी, स्वामी, स्वामी प्रसाद मौर्य परेशान हो रहे हैं, आरपीएन की चलाइए भाई, स्वामी प्रसाद जी तो इन्हीं की पार्टी में है, इन्हें पता है।
अच्छा जी, हम्म,
RPN Singh की जरा तस्वीर चलाइए, आज वो इंटरव्यू देते हुए सुबह वाली। Anurag जी आरपीएन ये है, RPN Singh, देख लीजिए थोड़ा जरा मेमोरी जरा रिफ्रेश
हाँ जी, अच्छा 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 अच्छा, ये बीजेपी में चले गए क्या?
है। हाँ, अब जो पर जो आपके स्वामी प्रसाद मौर्य हैं वो दर दर जा रहे हैं, परेशान हो रहे हैं स्वामी प्रसाद मौर्य कि ये गलत हो गया, वो राजा है मैं रंक हूं, मैं तो पडरौना से लड़ता हूं, वो राजा है पडरौना के, ये हैं वो हैं, ये क्या हो रहा है सब ये इसी यही सब तो दर्शाता है कि गैप बहुत ज्यादा है Anurag जी।
हाँ हाँ हाँ, वाह, बहुत बढ़िया। तो देखिए, आप, आप देखिए कौन कहाँ गया, कौन
Anurag जी, Anurag जी
नहीं नहीं, कुछ नहीं दर्शाता है भाई। राजा राजा होता है, राजा अपना आराम से जीता है, उसे क्या दिक्कत है। ये वहाँ जा, राजा जहाँ रहता है वो मौज करने के लिए आता है, राजा को काम तो करना नहीं है। तो जो काम करने वाले लोग हैं वो समाजवादी लोग हैं। तो समाजवादी जो काम करते हैं जमीन पे जीतते वही हैं भाई।
अच्छा,
जो जमीन पे रहेगा, जो गरीबों की बात सुनेगा, जो गरीबों के साथ उठेगा बैठेगा, उनके, उनके, उनके बीच में रहने का काम करेगा, वही तो जीतेगा ना।
शहजाद ऑल्सो
तो समाजवादी इसीलिए जीतने जा रही है। भारतीय जनता पार्टी की आदत है ना, वो किसी कमजोर आदमी को अपने साथ, वो तो इस टाइप के लोगों, बड़े बड़े लोगों को अपनी पार्टी में लेती है ना, उसको उसको आम आदमी से मतलब थोड़ी है, आम आदमी से कोई लेना देना नहीं। मैंने आपको क्या बोला, एसी कमरे में बैठ के पीआर एजेंसी से सर्वे करवा लेती हैं और बताती हैं देखिए हम इतना जीत गए, हम इतना जीत गए, हम इतना जीत गए, हल्ला मचाना शुरू करती है।
शहजाद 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 आपको जवाब दे रहे हैं, शहजाद आपको जवाब दे रहे हैं, शहजाद शहजाद आपको जवाब दे रहे हैं Anurag जी,
पता चलता है, पता चलता है दस मई को, पता
देखिए देखिए
शहजाद आपको जवाब दे रहे हैं,
चलता है सॉरी दस मार्च को,
अब हाँ
शहजाद मेरे को
नहीं नहीं दस
Anurag
हटा दीजिए,
मार्च को, दस मार्च को रिजल्ट आता है तो पता चलता है रिजल्ट जैसे ही आया बोला भारतीय जनता पार्टी साफ हो गई।
bhadauria, Anurag bhadauria, Anurag bhadauria जी से पूछिए। चलिए कहते हैं कि काम नहीं हुआ ना, तो मैं इनसे पूछता हूं आपने कितने गरीबों के घर बनाए पांच वर्ष में, बता दीजिए।
यहाँ बड़े बड़े लोग हैं,
हमने 40-45 लाख बनाए, आपने कितने बनाए? चलिए एक और बात पूछ लेता हूं, आपने कितना एक्सप्रेसवे बनाया?
देखिए सुन लीजिए, सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए,
हमने तो अभी जो एक्सप्रेसवे बनाया है, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, गोरखपुर लिंक बन रहा है, गंगा एक्सप्रेसवे का काम शुरू हो चुका है, ये सारे एक्सप्रेसवे हम लोग कर रहे हैं।
अब मैं जवाब दे दूं, जवाब दे दूं,
आपने कितने एक्सप्रेसवे दस, दस साल में बनाए? चलिए आपने मेडिकल कॉलेज कितने बनाए? दस, वो भी सत्तर साल में।
जवाब दे दूं, हाँ तो आप जवाब दे रहा हूं, सुन लीजिए,
हमने तो सत्तर मेडिकल कॉलेज कर
सवाल पूरा होने दीजिए बस प्लीज।
आप सुन लीजिए।
दिया उसको। चलिए आपको बता देता हूं, आपने, आपने पूर्वांचल की बात करते हैं, पूर्वांचल में जापानीज एंसेफेलाइटिस से हर वर्ष पंद्रह सौ से दो हजार बच्चे, मासूम बच्चे मरते थे, आज वो निन्यानवे फीसद कम हो चुका है, खत्म हो चुका है। ये हमने उपलब्धि की है। बीएचयू में सौ बेड का मेडिकल सेंटर फैसिलिटी बनाई है, सिद्धार्थनगर का तीन सौ, साढ़े तीन सौ बेड का हमने मेडिकल सेंटर बनाया है।
अच्छा आप जवाब दे दूं,
आज हमने काशी विश्वनाथ धाम का काम किया है। आपने किया क्या था? आपने केवल दंगे करवाए, इसीलिए आपका काम दंगा एक्सप्रेसवे का, हमारा काम गंगा एक्सप्रेसवे का।
आप बताएं।